आपने मशरूम और पालक की ऐसी सब्ज़ी कभी खाई है? I am pretty sure कि आपने बिल्कुल नहीं खाई होगी और ट्राई भी नहीं की होगी। आज मैंने इतनी अच्छी सब्ज़ी बनाई है ना कि मतलब आप आगे वीडियो देखोगे ना तो समझ में आएगा कि यार वाओ, हम ऐसे भी पालक और मशरूम बना सकते हैं। तो आज मैं बनाने वाली हूँ पालक और मशरूम की भुर्जी। इतनी यम्मी, इतनी tasty, आहा मज़ा आने वाला है गाइस, बने रहना। So welcome back to healthydietaaru और I hope आप सभी अच्छे होंगे और नई नई रेसिपीज़ को एंजॉय कर रहे होंगे और बनाकर भी खा रहे होंगे और खिला भी रहे होंगे। तो आज मैं बनाने वाली हूँ पालक भुर्जी और इसको मैंने बीट रोटी के साथ बनाया है, मैंने पापड़ रखा है और मैंने खीरे का रायता रखा है। तो इसके लिए आपको चाहिए पालक। पालक को आप क्या करना, अच्छे से धो के और उसको काट लेना, ठीक है। अगर आपके पास कम पालक है तो उसमें भी ये भुर्जी बहुत आसानी से बन जाएगी। इसके लिए बहुत ज़्यादा ढेर सारा पालक की ज़रूरत नहीं है। अब यहाँ पर क्या चाहता है, ये क्या है? ये है गाइस मशरूम। और मशरूम को मैंने अच्छे से बॉईल करके और उसको जो है चॉप कर लिया था। अब मुझे तो इसका सल्यूशन पता नहीं है कि ये होता क्या है एक्चुअली, कि इसमें इतना ज़्यादा मतलब ये गर्म करने के बाद ना इतना ब्लैक पड़ जाता है। तो आप बताइए कि इसको अगर हमें सही करना है और आ, मतलब इस चीज़ से बचाना है कि ये ब्लैक ना पड़े तो उसके लिए क्या करना रहेगा, है ना। क्योंकि मेरा तो मेरे साथ ये होता है कि अगर मैं उसको बॉईल कर ले रही हूँ ना तो उसके बाद बॉईल करने के बाद इसको अगर थोड़ी देर रख दोगे तो ये ब्लैक पड़ जाता है। बट ट्रस्ट मी, ये मशरूम जो है वो बिल्कुल फ्रेश हैं और इसमें कोई ख़राबी नहीं है, ठीक है। और इसके साथ मैंने लिया है, ये है अद सॉरी अदरक नहीं, प्याज, हरी मिर्च और लहसुन। उसको भी ना मैंने बारीक बारीक चॉप कर लिया था चॉपर में। तो वो मेरा प्याज, लहसुन और हरी मिर्च का चॉप चॉप्ड वर्जन है, ठीक है। तो अब हम क्या करेंगे, अब हम बस हम इसमें यही चीज़ें यूज़ करने वाले हैं। अब हम ले लेंगे कढ़ाई और कढ़ाई में हम डाल देंगे सरसों का तेल। बहुत ज़्यादा नहीं डालना है, बहुत मतलब नॉर्मल डालना है, ठीक है। और जब ये हमारा गर्म हो जाएगा तो हम इसमें डाल देंगे जीरा और थोड़ी सी हींग। जीरा हींग डालने के बाद हम जो अपना प्याज, हरी मिर्च और लहसुन को जो चॉप करके रखा था ना, उसको हम अच्छे से इसमें डाल देंगे और इसको अच्छे से भून लेंगे, ठीक है, गोल्डन ब्राउन होने तक। ये ऑलमोस्ट हम हर सब्जी में करते हैं। और अगर आप चाहें तो लहसुन स्किप कर सकते हैं अगर आप नहीं खाते हैं तो, बट ठीक है, उससे टेस्ट ना बहुत अच्छा आ जाता है। और अब मैंने इसमें डाल दिया मशरूम। ये मशरूम चॉप्ड थे, इसको मैंने बॉयल नहीं किया है, बस ये है उसकी जो गंदगी इम्प्योरिटी होती है ना, उसको निकालने के लिए हल्का सा पानी में डालते हैं। अब चूँकि इसको हम अच्छे से ना भून लेना और चूँकि मुझे इसका ना कलर चेंज करना है तो अगेन मैं इसमें यूज़ करने वाली हूँ बीट रूट। बहुत ज़्यादा यूज़ नहीं किया है, हल्का सा थोड़ा सा चॉप करके आप डाल देना। उससे क्या है ना, देखो दो चीज़ें, दो फ़ायदे हैं, एक तो ये पौष्टिक तो हो ही जाएगा और प्लस ये सुंदर भी लगेगा, है ना। अब देखो कितना अच्छा लग रहा है ना, कलर इसका चेंज हो गया, कलरफुल कलरफुल। और वैसे भी आपको पता है हम इस चैनल पर कलरफुल खाना बनाते हैं। तो इसमें डाल दिया मैंने हल्दी, धनिया पाउडर और थोड़ा सा गरम मसाला, स्वाद अनुसार नमक। नमक बहुत ज़्यादा मत डालना क्योंकि ये हरी सब्जी है तो हरी सब्जी में क्या होता है वो आ, मतलब झह जाती है, मतलब बहुत कम हो जाती है बनने के बाद। और इसको हम अच्छे से भून लेंगे, ठीक है। देखो कितना अच्छा कलर लग रहा है ना, मतलब बीट रूट डालने के बाद, इसलिए मैंने डाला था। तो कलर चेंज करने के लिए ना सबसे बेस्ट तरीका है। और अब मैंने डाल दिया अपना हा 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 हरा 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 पालक। और पालक को हम क्या करेंगे, डालने के बाद पूरा आ, नीचे से जो पूरा भुर्जी है, जो हमारी मशरूम की भुर्जी है, उसको हम इसके ऊपर कर देंगे पूरा नीचे। अदरवाइज़ क्या होगा, ये लगने का डर रहता है। तो इसको आप अच्छे से चला दें और चलाने के बाद इसको क्या करना, आप ढक देना, ठीक है। ये आपकी एक तरह से थोड़ी देर बाद बन जाएगी। तो आ, मुझे पता है आप लोगों ने, आई एम नॉट श्योर कि आपने ट्राई करी है या नहीं। अगर आपने ट्राई करी है तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में जाके बताएं कि आपने ऐसी भुर्जी टाई ट्राई करी है या नहीं, क्योंकि आ, मैंने तो दो तीन बार बनाई है, तो ये मुझे तो बहुत पसंद है। आप एक बार बना के देखना। और हाँ, प्लीज़ मुझे बताना ज़रूर कि मशरूम को काला होने से कैसे बचाया जाए, बिकॉज़ थोड़ा सा ही आप डालते हो पानी में, उसके बाद थोड़ी देर अगर आप बाहर रख दो ना तो वो बिल्कुल ब्लैक पड़ जाते हैं, है ना। और अब ये मेरी हो गई है भुर्जी तैयार। वाओ, इतनी टेम्पटिंग और इतनी स्वादिष्ट, मतलब इसका ना थोड़ा सा, मतलब मैं पूरी तरह से टेस्ट तो नहीं कहूँगी, लेकिन जो हम सोया चंक्स बनाते हैं ना उसकी तरह था इसका टेस्ट, थोड़ा थोड़ा। ऑब्वियसली इसमें पालक है तो आ, पूरी तरह से नहीं होगा। और इसको आप बना के रखिए, इसको आप साइड डिश के रूप में भी रख सकते हैं, हेल्दी तो है ही, बच्चों के टिफ़िन में आप दे सकते हैं, ठीक है। और इसको आज मैंने बनाया है खीरे के रायते के साथ, क्योंकि ये सूखी सब्जी है तो रायते के साथ बहुत ही अच्छी लगती है। और थोड़ा सा मैंने रखा है सैलड। तो ऐसी छोटी-छोटी चीज़ें बहुत आसान भी होती हैं और हाँ, हम लोग थोड़ा सा वो करते हैं बनाने में। और अगेन मैंने आज बनाई है अपनी बीट रोटी विद पापड़। तो आई होप आपको ये रेसिपी ना मेरी पसंद आई होगी। अगर आपको पसंद आई है तो please like and share it this guy and share this video to everyone. अगर आपको लगता है कि हाँ ये अच्छी रेसिपी है, हेल्दी है और हमको मतलब आगे आ, हम बच्चों की हैबिट्स में डाल सकते हैं, और आई एम श्योर कि आपको बहुत पसंद भी आने वाली है। तो अगर आपको अच्छी लग रही है तो please like my channel, subscribe my channel और खुश रहिए, हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए। जीना इसी का नाम है मेरे दोस्त, है ना। और जो आपको सही लगे, जो आपको अच्छा लगे वो आप करिए, किसी को हर्ट मत कीजिए और बस ऐसे ही ज़िंदगी कट जाएगी। Bye bye.